को है वेल्कम बैक टू आए चैनल कैसे आप सब लोग आई हो आप सब लोग बढ़ियाओंगे मस्त होंगे चकाचक ओंगे तो अभी फिलाल जो है मैं नीचे की क्लीनिंग कर रही हूं आज नीचे आगई मम्मी के फ्लोर की तो मैंने का मम्मी तो चली गई है तो फ्लोर जो एक क्लीन कर देती हूं क्लो लो दो तो जश्यादा वैसा हो गया है लाच किलते फिटते जयाँ जूते पहनं के तो मिट्टी विट्टी होगी थी जादा तो मैंने के क्लीन कर देती हूं और बाकी जो भी मुझे गंदा देखता है रहा ना मैं उस पर भी कपड़ा मारती आ रही हूं तो हस्वेंट तो चलेगे आफिस उसके बाद ही फिर मैं क्लीनिंग में लग गी हूं आगे नीचे पहले नीचे कर देते उसके बाद फिर उपर की करूंगी तो यहां जहां मुझे गंदा दिख रहा है ना कपड़ा मारती आ रही हूं यहां पे छोटा-छोटा समान काफी रखा था तो उसको मैंने एक पॉलीथिन में करके और फिलाल रख दिया है बाकी फिर मम्मी देख लेंगे नीचे आने ने देता है उसके कमरा बंद रहता है मुझे मम्मी ने तो तो अधरवाइस क्या होता था नीचे खेलती रहती जाए दादी नहीं है तो दादी की याद तो आती है यार बच्चों को बोलती नहीं बट यह उड़कती तो ही तो वह भी साथ मिल आई हूँ मैंतों साइकल लाइकल नीचे रखी तो अपने आप जीनों का यह है कि अपने आप खेलती रहती है उसे किसी के जुरूत नहीं खेला लेती है तो बस यहां पर हर चीट पर तो मैंने डस्टिंग कर दी और फिलाल बस जाड़ू रही है तो जाड़ू लगा देते हैं आज नहीं थो करें कि मिट्ट बंद रहा रहता है ऐसे भी कोई आता है नी पूजा के लिए आती हूं मैं तो पूजा के लिए मैंने मौर्निंग में थोड़ा सा ऐसी जल्दिली में मार दिया था पहुंचा क्योंकि हस्बेंट को ऑफिस निकालना था टाइम से और मैंने का उसके बाद ही मैं तो इसलिए फिर मैं दुबार आई हो प्राइन के लिए थो मिनका अपकर देतीूं और मोटर हो अगयर भी चलानी होती है तो काफी चीज़े होती है ध्यान रखने वाली जो कि घर में कोई बड़ा होता है तो ध्यान रखता है जब वह चला जाता है और तभी उसकी कमी जो है महसूस होती है ऐसे लगता है जिम्मेदारी न फिर अपने उपर आ गई है अगर कोई बड़ा चला जाया तो मोश्टली ऐसी लगता है वैसे हम लोग सोचते हैं कि हाँ भी हमाद सास यास ऐसी होती है या मां हमें साट डाड़ती रहती है बट वो जब लोग नहीं होते लाइफ में तब ज़्यादा उसकि उनकी कमी महसूस होती है क्योंकि बहुत जिम्मेदारी ऐसी होते हैं कि वह देख लेता है नीचे का मुश्टली सब कुछ द्यान रखना तो सब ममी की जिम्मेदारी है तो जब नहीं होती है तो हम लोग उपर ज्यादा बल्टन हो जाता ह कि कौन आया तो देखना होता है बार बार नीचे आके कुंडी खोलो तो यह जो काम होते हैं यह mostly बड़े बुड़े रहता है घर में तो भगवान करें कि वह बैठे ही रहे हमेशा कभी हमारे उपर से साया ना उठें क्योंकि बहुत साही रहता है तो बस यहां पर किचन में न आ जा रही तो मैं अच्छी तरह उसके बात फिर उपर चलते हैं और उपर का भी अक्शुली ना गद्डा मैंने बाहर डाल दिया तासा कि थोड़ी से दूप लग जाएगी ऑर हवा लग जाएगी बाहर की तो सही रहेगा सर्वधियों मैं तो वेसे मोश्रियमा सुखाईी लेति हूं बाहर बढर गर्मियों में यह कि दाल लेती हूं तो बस इसको मैं उठा जूँ बाहर क्योंकि근क्ष अब सब्हर करे no तो मैंने का बिछा रेती हूं और इचा अधर वादर जो है इस पर बिछा रेती हूं उसके बाद फिर मैं जाड़ो अड़ो लगा लेती हूं अधर बाद बाद ने के अधर में जाड़ों आधर नियुक्त लिए सेग्ट उससाइड लिए अधर जोड़ों फिर में आधर बाहर की जो बैटशीट्ट विद्धा भाद जोड़ों अधर बाद है तो मैंने खाडर में ड्राइब देश ऑवका मच्छ पर अब तो मुझे घंड़ जाड़ दिया इस तर अब तो अब है तो मुझे फिलाल कुछ नी करना मौर्णिंग में पोहा बना लिया था तो मैंने थोड़ा से पोहा लिया मैं एक्चुली क्या होता है न पोहा ठंड़ा हो जाता है मेरे टाइम तक मैं खाती हूं अस्वेंड को निकालके और फिर जीनु को दूदूद पिलाके पॉट्योटी कराके उसके बाद फिर मैं आराम स अधरवाइस क्या है कि भूक नहीं लगती है और टाइम भी हो गया तो चल्दी फटावट से कर लेते हैं आट साफ साफ आई जीरू देखो आराम से टीवी देख रही है उसको चेयर पर बैठने को शौक चड़ा रहता है आजकल तो चेयर पर बैठ गई है और टीवी चला प्रेंट वगयारा होते हैं तो वे बाइक पर गुमा देते हैं बट मैं खुद नहीं जाते हूं बहार अंदर रहते मोस्ट लिए आपने देखा ही है तो जीनों को बाहर निमें भेज़तु बाकी बस यहां पर कपड़े भी दो लगे हैं तो यह कपड़े जो इनको भी शु तो गाइस काम तो सारा हो चुक है खतम बीवी फिरी हुई हूँ और अभी मैंने बालों किया कॉम तो एकाद बाल जो जड़ रहा है वैसे मेरे बाल अब कम जड़ रहा है है चोड़ो और यार मैंने विवनाई है रील तो रील जागे प्लीज नहीं किया तो प्लीज मुझे इस्टाग्राम पर फॉलो कर लिए जोती शुक्ला के नाम से मेरे इस्टाग्राम आईडी और अगर आप लोग अभी तक ब्लॉक देख चुके हैं यहां तक तो प्लीज प् जातों ब्लॉक को तो प्लीज इसको लाइक कर दिया अगरो इसनी महनत लगते है ब्लॉक बनाने में तो बस बाकी इंचॉय करिए व्लॉक एंड भी नहीं है अभी मैं करने आदू लंच आज मैंने लंच में बनाया था राजमा सुपह राजमा बनाया था तो हस्बेंड वह में लेके गया है चावल नहीं बनाया खाली राजमा रोटी और रायता है तो वही खाली थी फटावट से क्योंकि एक बच चुक है मुझे जब मुझे भूग लगते हैं तो मेरी आवाज में निकलती है दबी दबी सी वैसी मेरी वाज पता है बहुत दीरे बोलती हूं पता वाले ब्लॉग अगर आप देखोगे ना जाके मेरे पहले वाले तो क्या बनाया है यह मतलों मुझे खुद देखे खासी आती है इस टाइम पर अब भी इतने वह नियुक्त है कि पहले से बहुत बैटर कर लिया मैंना पहले में बहुत दीरे बोलती थी तो लोग के सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ऐसी जेलना पड़ेगा कुछ नहीं हो सकता है कि दीनों के चल्ड़े तीवी यह रहा मेरा सैलेड जो कि मैंने पहले पड़ कर लिया था यह बढ़ाऊंगे भी और यह राजमा पैसे थोड़ा ही बनाया है थोड़ा वाने दीदी को दे दिया मतलब बच्चे खाले तर प्याज वाला और बाकी हस्बेंड लेगाई ज्यादा नहीं बनाया है क्योंकि हमी लोग एक खाने वाले फिलाल उम्मी पापत है नी तो यह राय था इसमें ने मिला लिए पोदीना जो कि मैंने सुखा के रख लिया है तो यार खाना पीना तो खाली हम दोरों ने जीनू ने भी खाली मेरे साथी और मुझे दिग्गे फिर जीनू की नेल्स जो की काफी बड़े हो गयते बच्चों के नेल्स यार बहुत जल् करते तो दिमाग से निकल जाता ना तो उसके नेल रही आता है तो रात में कट कर देती हुल और जीनू कभी परिशान नहीं लुए तो छोटी थी जिपभी कट कर वा ले तो आघए राई राईज हस्बेटर के फेवरेट यह नोंने न बोला है रापर हो कर दो एविए हम प तो समोसे खाके ना पेट थोड़ा सा लादा फुल है आदा खा लिए तो वही समझ लूँ आप ऐसा हो रहा है फिलाल में तो मैं सोच नूँ दाल रोटी है क्या बनाओं तो और खिचडी कल खाई थी हम लोगने तहरी मतलब मैं नेकल बनाई थी तो कहरे कि फ्राइटरेस बना लिए ताकि ठंडे हो जाएंगे पूरा कोख नहीं करा मैंने एक सीटी आती बंद कर जाता है और यहां मैंने काट लिया है सब तो बस प्राय कर जाते हूं टमाटर नहीं काटे क्योंकि टमाटर जो है बंड को अच्छे नहीं लगते और यहां जो है दूद भी हो चुका है देर से बॉइल हो रहे है इस पर अग्दुटी में पैन तो यार सबजी हैं वैसे तो कुछ रखी नहीं थी तो जो सबजीती में उसी हैं बना रही हूं फिलाल और मैंने मंगाई विनियस ब्रेंड से क्योंकि वो किसी काम से गयते बहार तो मैंने काव लेट आईगे तो इस कर दिये और उसके बाद सिम्ला मिर्च भी डाल दिये बस फटावट से नॉर्मल से बना रही हूं आज कुछ एक्स्ट्राइट नहीं करूंगी क्योंकि हस्बेंट को मोस्टली सिंपल ये अच्छ लगते हैं तो इसलिए वैसे तो मैं सहाजवान वगरा भी डाल देती हूं क्योंकि उनको जादा चीर नहीं लगते हैं सहाजवान से तो फिर मैंने का चलो ठीक है नॉर्मल बना रहती हूं तो चावल भी ठंडे हो गए तो चावल भी मैंने ऐसे ना उठा उठा के डाले हैं ज्यादा ना गोट गुट ना जाएं वस यसी चीज का ध्यान रखा है और इसमें डाल दिया है विनागर और बाद में मैंने अट कर जाता थोड़ा सा सोया सॉस जिससे की कलर जो है बहुत अच्छा जाता है और फ्लेवर भी मोचली इनी चीज़ों से आता सोया सॉस और विनागर से तो यह दोनों तो यार में चीज होती है फ्राइड राइस में